कंजूस वाला। एक गांव में पिंगले नाम का एक आदमी रहता था। वो बहुत कंजूस था और उसको चोरी करने की भी बुद्धि थी। गांव में हर दिन सुबह पेपर वाला हर घर को पेपर डाल के जाता था। और दूध वाला भी आकर दूध के बोतल्स घर घर पर डालकर जाता था। वो लोग जाने के बाद पिंगले हर घर के पास जाकर न्यूज़पेपर को चोरी करता था। एक घर के पास मेन पेज और एक घर के पास सिटी एडिशन, ऐसा करके न्यूज़पेपर को ले जाता था। बिल्कुल वैसे ही दूध को भी उनके बर्तन में उन बोतल से दूध थोड़ा चुरा कर ले जाता था। पिंगले के घर के ऊपर वाला एक पोर्शन खाली था। एक दिन एक आदमी,
पिंगले जी, मैं यहाँ बैंक में काम करता हूँ। मेरी शादी हो गई है, मुझे यहाँ पे ट्रांसफर किया गया है। क्या मैं आपके घर पर किराए पर रह सकता हूँ?
बिल्कुल रह सकते हो, महीने के पाँच हजार किराया है। पर उससे पहले मुझे एक बात जानना है, क्या आप रोज अखबार पढ़ते हो?
अरे मैं पेपर नहीं पढ़ता, मैं तो पेपर डलवाता भी नहीं हूँ।
तो फिर मैं तुम्हें घर नहीं दूंगा, जाओ यहाँ से।
तब उस आदमी को कुछ समझ में ही नहीं आया और उधर से चला गया। थोड़ी देर के बाद एक और आदमी आया।
पिंगले जी, मुझे घर किराए पर चाहिए। हमारा छोटा सा परिवार है, मैं, मेरी पत्नी और एक लड़का, बस।
छोटी फैमिली है तो अच्छा है, पर आप रोज दूध डलवाते हैं ना?
हमें वो बोतल की दूध पीने की आदत नहीं है। हम कहीं भी, भी जाएं, दूध वाले के पास जाकर ही दूध लेते हैं। यहाँ कहाँ मिलता है आप बता सकते हैं क्या?
मैं नहीं बताऊंगा और घर किराए पर भी नहीं दूंगा, जाओ।
तब वो आदमी को भी कुछ समझ में नहीं आया और वो भी वहां से चला गया। उसके बाद तीसरा आदमी आकर घर किराए पर पूछा।
आपको न्यूज़पेपर और दूध डलवाने की आदत है क्या? ऐसा है तो ही घर किराए पर दूंगा।
हाँ वो तो है, दूध और न्यूज़पेपर ना हो तो मेरा दिन ही नहीं शुरू होता।
अरे वाह, यू आर सेलेक्टेड, आप सामान लेकर आ जाओ।
एक दिन पिंगले की पत्नी, अजी सुनते हो, घर में तरकारी कुछ भी है नहीं, एक महीने होने के आ रहा है, हर रोज वो इमली की पानी पी नहीं जा रहा है और अब वो इमली भी खत्म हो गया, अब सिर्फ चावल ही खाना पड़ेगा। इतने में घर के बाहर एक तरकारी बंडी वाला जा रहा था। वो तरकारी बंडी वाला
तरकारी ले लो तरकारी, आलू भिंडी टमाटर, तरकारी ले लो, आओ आओ भाई तरकारी।
तुरंत पिंगले उस तरकारी बंडी के पास आया और पूछा,
भैया आपको मैंने इससे पहले कहीं नहीं देखा, आप गांव में नए हो क्या? हाँ साहब, मैं गांव में नया हूँ। बोलिए आपको क्या चाहिए? टमाटर चालीस रुपए, आलू बीस रुपए, भिंडी बीस रुपए, मिर्ची बीस रुपए, लौकी बीस रुपए और कैबेज चालीस रुपए। आपको क्या चाहिए? टमाटर चालीस रुपए? ये तो बहुत ज्यादा रेट बोल रहे हो। ये क्या, ये टमाटर तो खराब है।
ऐसे बोलते हुए टमाटर को नीचे फेंकने लगा। उसके बाद कैबेज को लेकर
ये क्या, ये कैबेज चालीस रुपए है? ये देखो कितना सूखा हुआ है।
ऐसे बोलते हुए उसको भी नीचे फेंक दिया। उस तरह एक एक करते हुए तरकारी को फेंकते हुए उस तरकारी बंडी वाले को भी बातें सुना रहा था।
साहब आपको लेना हो तो लो, नहीं तो छोड़ दो, पर ऐसी बातें मत करना और तरकारी को नीचे मत गिराना।
ऐसा बोलकर वहां से गुस्से में चला गया। वो तरकारी वाला जैसे ही वहां से चला गया तब वो नीचे गिरे तरकारियों को लेकर थैली में डाल दिया। उसके बाद वो उठकर पीछे मुड़ते ही वो तरकारी बंडी वाला ने उसको देख लिया। उसको देखकर पिंगले हैरान हो गया।
कंजूस कहीं के, तुम्हारे कंजूसी की वजह से हम लोगों को काफी नुकसान पहुंचा है। तुम्हें सबक सिखाने के लिए ही मैं आया हूँ।
ऐसा चिल्लाकर पिंगले को खूब मारा और सारे गांव वाले पिंगले की कंजूस बुद्धि को देखकर हंसने लगे।
मछुआरे की पत्नी। बहुत पहले माले गांव में दो मछुआरे रहते थे। एक का नाम लकी था और दूसरे का नाम चिक्की था। दोनों हर रोज सुबह झील के पास आकर एक एक नाव में मछली पकड़ने जाते थे। फिर शाम को मछली के साथ घर लौटते थे। लक्की सरल आदमी था, जो मिला उसी में खुश रहता था। लेकिन चिक्की को लालच, ईर्ष्या जैसे कई दुर्गुण थे। एक दिन लक्की की जाल में बहुत सारी मछली फंसे।
उसे देख लकी, हे प्रभु, बहुत धन्यवाद। मैंने सोचा थोड़े से मछली मिलेंगे तो बहुत है, पर तुमने इतने सारे मछली दिए हैं, इसके लिए धन्यवाद, कहकर ऊपर देखकर प्रणाम किया। लेकिन चिक्की को सिर्फ़ दो मछली मिले। ये देख चिक्की को बहुत गुस्सा आया। चिक्की
हे भगवान, तुम्हारी मुझसे क्या दुश्मनी है? उसे इतने सारे और मुझे केवल दो मछली। मैंने क्या पाप किया है? धत, ये कोई ज़िंदगी है?
यूँ दोनों घर पहुँचे। चिक्की ने अपने पत्नी से जो कुछ हुआ बताया। उसकी पत्नी का नाम आशा था। उसे भी चिक्की की तरह लोभ था। आशा,
उसने ज़रूर कोई जादू टोना किया होगा ताकि हमें कम मछली मिले, वरना हमेशा उसे ही ज़्यादा मछली कैसे मिलती है?
इतने में लक्की अपनी पत्नी रेखा के साथ वहाँ आया। रेखा,
भैया, आजकल तुम्हें कम मछली मिल रही है, ऐसा ये हर रोज कहते रहते हैं। आज भी केवल दो मछली मिली है इन्होंने कहा। सुनकर बहुत दुख हुआ।
मछली ना बेचे तो गुजारा कैसे होगा? इसलिए हमने ये निर्णय किया है कि मछली अपनी किस्मत की तरह है, एक दिन कम मिल सकता है और दूसरे दिन ज़्यादा। कह नहीं सकते। इसलिए अगर आपको आपत्ति ना हो तो हम जो मिले उसको आधा आधा बांट लेते हैं। तब किसी को दुखी होने की कोई ज़रूरत नहीं। कल से ही ऐसा करते हैं, कहकर वो वहाँ से चले गए। चिक्की,
देखा इसका घमंड? हमें मछली नहीं मिला तो मज़ाक उड़ाने आगे।
आशा,
हाँ हाँ, उन्हें ज़्यादा मिल रहा है ना, तो इसीलिए उछल रहे हैं।
चिक्की।
कल से मैं उससे पहले चला जाऊँगा। तुम किसी भी बहाने उसे रोक कर रखो।
अगले दिन चिक्की तड़के ही चला गया और पानी में जाल बिछाकर मछलियों का इंतज़ार करने लगा। घर के पास रेखा,
ये क्या कह रही हो राधा? पागल तो नहीं हो गई हो? तुम्हारे सोने का हार मैं भला क्यों चुराऊँगी?
आशा।
हाँ, तुम्ही ने चुराया है, वरना कहाँ जा सकता है और कैसे जा सकता है? कल रात तुम्हें देखा था, पर ऐसा होगा नहीं सोचा था मैंने।
इतने में वहाँ गाँव के मुखिया और कई लोग आए। उन्होंने इनकी बातें सुनी। मुखिया, शांत हो जाओ, शांत हो जाओ। कुछ लोग लक्की के घर में ढूंढो और कुछ लोग चिक्की के घर में ढूंढो। ऐसे ढूँढने पर चिक्की के घर पर ही सोने का हार मिला। गाँव की मुखिया आशा की ओर गुस्से से झूठ बोलकर गाँव के लोगों को धोखा देना चाहते थे। चुपचाप दस हज़ार रुपए जुर्माना भरो। वहाँ झील में चिक्की के जाल खींचने लगा। उसमें कोई भारी चीज़ फंस गया था। बहुत खींचने पर भी बाहर नहीं आया। पानी के अंदर नीचे एक बड़ा पत्थर फंसा हुआ था।
ये ना जानते हुए चिक्की ने जोर से खींचा और जाल टूट गया। महँगे जाल के टूटने पर दुखी होकर घर लौटा। घर आकर दस हजार रुपए जुर्माना की बात सुनकर और दुखी हुआ। तो बच्चों, दूसरों को देखकर ईर्ष्या करना गलत बात है, उससे नुकसान ही है, है ना? सोडा का ठेला। बहुत पहले मंडवा नाम के गांव में दो मित्र रहते थे। उनका नाम था राजन और रामन। दोनों का सोडा का ठेला था। वे दोनों एक स्कूल के पास सोडा बेचते थे। राजन, आओ बच्चों आओ, ठंडा ठंडा सोडा, नींबू वाला सोडा, स्वाद वाला सोडा, आओ बच्चों आओ। रामन, सोडा बच्चों सोडा, रंग बिरंगा सोडा, मीठा मीठा सोडा, खट्टा खट्टा सोडा, एक बार पियोगे तो बार बार मांगोगे, आओ बच्चों आओ। बच्चे सोडा पीकर खुश रहते थे। एक दिन राजन, दोस्त मैं इस सोडे में पानी को उबालकर और छानकर इस्तेमाल करता हूँ। ऐसा करने से बच्चों को कोई बीमारी नहीं होगी। लेकिन तुम गंदा पानी और कोई भी पानी का इस्तेमाल करते हो, गलत बात है। बच्चे भगवान का रूप होते हैं, फिर तुम ऐसा क्यों करते हो? तब रामन, देखो राजन, हम कितने दिनों से ये सोडा बेच रहे हैं? तकरीबन दस साल से। किसी को कुछ हुआ है क्या? तुम्हें सफाई पसंद है, इसलिए साफ पानी इस्तेमाल करते हो। उसे मुझ पर थोपने की कोशिश मत करना। सलाह देना छोड़कर अपना काम करो। इस तरह दोनों कुछ दिन तक धंधा चलाते रहे। उस राज्य में एक विद्या विभाग के अधिकारी रहते थे। उनका नाम था गंभीर सिंह। वो बहुत ईमानदार थे। एक दिन वे महाराज से, महाराज, आजकल मंडुआ जैसे गांव में मिलावट के कारण बीमारी फैलने की सूचना मिल रही है। आप आज्ञा दें तो मैं स्वयं जाकर दोषियों को पकड़ता हूं। राजा की अनुमति से गंभीर सिंह वहां से रवाना हुए। उसके बाद रूप बदलकर मंडुआ गांव जा पहुंचे। वे वहां सोडे के ठेले के पास जा पहुंचे। पहले राजन से मिले और, मैं पास वाले गांव के जमींदार के पास काम करता हूँ, के घर में तीज है, एक हजार सोडा चाहिए। तुम सोडा पांच रुपए में बेचते हो ना? अगर तुम मानो तो मैं वहां इसे दस रुपए में बेचूंगा। मैं उसमें तुम्हें दो रुपए भी दूंगा। तुम सोडा में गंदा पानी मिलाओ तो भी चलेगा, क्या कहते हो?
राजन, भैया, मैं ऐसे गलत काम नहीं करता, मुझे जो मिलता है उसी में खुश हूँ। लोग हम पे भरोसा करके सोडा पीते हैं, उसमें मिलावट करना पाप है, कृपा करके आप यहाँ से चले जाएं। उसके बाद गंभीर सिंह रामन से जा मिला और राजन से जो कुछ कहा वही दोहराया। तब रामन, वाह, हजार सोडा एक महीने भर में भी इतना नहीं बिकेगा, मुझे जो देना है दें और आप जितने में चाहे बेचें, मेरे दो रुपए देना ना भूलें। आपको एक बात बताऊं, मैं राजन की तरह उबला हुआ पानी इस्तेमाल नहीं करता, साधारण पानी इस्तेमाल करता हूँ, पर कोई जान ही नहीं पाया। आप बताएं सोडा कब भेजना है? तभी गंभीर सिंह ने ताली बजाई। दो सिपाही वहां आए, रामन को बंदी बनाकर चले गए। उसके बाद रामन को कड़ी सजा मिली। इसीलिए बच्चों, लालच बुरी बला है, समझे?